का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दर्शकों, 31 मार्च को चैत्र की अमावस्या है। यह पितृदोष और कालसर्प दोष को मुक्ति दिला सकती है। यह अमावस्या आपको सनातन धर्म में पूर्णिमा और अमावस्या तिथि का धार्मिक दृष्टि से विशेष महत्व होता है। अमावस्या के दिन पितृदोष से मुक्ति के लिए उपाय किए जाते हैं। उनकी तरक्की नहीं होती है जिन्हें पितृदोष होता है और उनको संतान सुख भी प्राप्त नहीं होता है। यही कारण है कि जिन पर पितृदोष होता है उन्हें तुरंत इसका निवारण कर लेना चाहिए। पितृदोष तब लगता है जब आप अपने पितरों को नाराज़ कर देते हैं और वे आपको श्राप देते हैं। इससे मुक्ति के लिए आज मैं आपको अमावस्या के दिन क्या उपाय करना है, क्या कार्य करना है जिससे आपको पितृदोष से मुक्ति मिले। चैत्र माह की अमावस्या को बहुत ही महत्वपूर्ण बताया गया है। चैत्र Krishna अमावस्या 31 मार्च दोपहर बारह बजकर बाईस मिनट से आरंभ हो रही है। यह अगले दिन 1 अप्रैल को दिन में ग्यारह बजकर तिरपन मिनट तक रहेगी। यानी उदया तिथि के आधार पर चैत्र अमावस्या तिथि 1 अप्रैल दिन शुक्रवार को है। इस दिन सुबह नौ बजकर सैंतीस मिनट तक ब्रह्म योग है और इसके बाद इंद्र योग प्रारंभ हो जाएगा। पितृदोष से अगर आप मुक्ति चाहते हैं तो चैत्र अमावस्या के दिन सुबह नदी में स्नान के बाद दान करना चाहिए। जिन लोगों के आसपास नदी नहीं है उन्हें घर पर ही स्नान दान करना चाहिए। जिन लोगों को पितृदोष होता है वे अपने पितरों को तर्पण देते हैं, पिंडदान करते हैं, श्राद्ध करते हैं, ब्राह्मणों को भोजन कराते हैं, भोजन का एक हिस्सा गाय और कौवे को खिलाते हैं। अंत में पितरों के समक्ष हाथ जोड़कर प्रणाम करते हैं। ऐसा करने से पितृदोष से मुक्ति मिलती है। अगर आपको कालसर्प दोष है तो चैत्र अमावस्या के दिन आप कालसर्प दोष से मुक्ति के भी उपाय कर सकते हैं। इसके लिए चांदी के नाग नागिन की पूजा करें और फिर इनको नदी में प्रवाहित कर दें। इसके अतिरिक्त गायत्री जाप या महामृत्युंजय जाप भी कर सकते हैं। इससे भी आपको कालसर्प दोष से निव-, निवारण होगा। त्र्यंबकेश्वर, नासिक या उज्जैन आदि तीर्थ क्षेत्रों में सर्प पूजा कराने से कालसर्प दोष से मुक्ति मिलती है। कालसर्प दोष निवारण के लिए सामान्य उपायों में कुत्ते की सेवा करना, कुत्ता पालना, कुत्ते को दूध रोटी खिलाना बहुत अच्छा माना गया है। अगर आप भी यह छोटे-छोटे कार्य इस चैत्र अमावस्या पर करते हैं तो आपको पितृदोष के साथ-साथ कालसर्प दोष से भी मुक्ति मिलेगी। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए, जिससे मेरा जब भी कोई नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, हर हर महादेव।